अगर आप लोग किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करते होंगे तो आप सभी लोगों को लूसेंट सामान्य ज्ञान की बुक्स पढ़ने की सलाह ज़रूर दी जाती होगी। आप लोग कोई स्टेट लेवल का एग्जाम देख लीजिए या फिर आप देखिए सेंट्रल लेवल का जो एग्जाम होता है जिसमें आपका जीके जीएस पूछा जाता है, उसके लिए लूसेंट काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाती है। और आप देखिए कि वही एक तरह से पॉइंट इसमें दिए गए जहां से आपके क्वेश्चंस बनने की पूरी संभावना रहती है। और अगर आप लोगों को विस्तार में पढ़ना है तो आप लोग NCERT पढ़ सकते हैं। मैं तो यहाँ तक देखा है कि आप देखिए स्टेट PCS हो या सिविल सर्विस हो, जब आपका नज़दीक टाइम, पेपर का नज़दीक टाइम आ चुका होता है, आप लोगों के पास टाइम नहीं होता है, तो रिवीजन के पॉइंट व्यू से आप लोग कभी-कभी लूसेंट को भी पढ़ लेते हैं। तो आप समझ सकते हैं कितनी महत्वपूर्ण बुक है। और आप सभी लोगों की मांग थी कि लेटेस्ट जो न्यूसेंट लूसेंट आई हुई है उस पर हमें बात करनी चाहिए। इसे आपका खरीद कर लाया हूँ अभी हाल ही, और देखिए खासकर आपके उद्देश्य के लिए, आप लोगों के लिए लाया हूँ। तो चलिए इसमें हम लोग देख चुके हैं, अभी तक आपने देखा होगा हम लोगों ने प्राचीन भारत का इतिहास देख चुके हैं, और फिर आपने देखा है कि हम लोगों ने मध्यकालीन भारत का इतिहास भी कवर कर चुके हैं। फिर आपने देखा होगा कि मध्य आधुनिक भारत का कवर, आधुनिक भारत का इतिहास भी हम लोग कवर कर चुके हैं। आज की इस क्लास में हम लोग विश्व इतिहास कवर करेंगे, World History कवर करेंगे। इसमें हम लोग पुनर्जागरण देखेंगे, अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम देख लेंगे, फ्रांस की राज्य क्रांति भी देख लेंगे, इटली का एकीकरण देख लेंगे, जर्मनी का एकीकरण, रूसी क्रांति, audhyogik kranti, इंग्लैंड में क्रांति, प्रथम विश्व युद्ध, चीनी क्रांति, तुर्की, इटली में फासिस्टों का उदय, जर्मनी में नाजीवाद का उदय, जापानी साम्राज्य और द्वितीय विश्व युद्ध के बारे में। देखिए वैसे आप देखें अगर विश्व के इतिहास को पढ़ें आप लोग तो एक बहुत बड़ा टॉपिक है, समझ रहे हैं आप लोग, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि इसमें आप लोगों को चाइना का इतिहास, हर देशों का इतिहास पढ़ना पड़ेगा। लेकिन याद रखिए हमारी परीक्षाओं में क्वेश्चंस जहां से पूछे जाते हैं इन्हीं टॉपिक में से आपके क्वेश्चंस आ जाते हैं। और आप देखिए कि जो पेपर बनाने वाला होता है, जो या कहिए जो भी आयोग होता है जो पेपर करवाता है, उसे भी मालूम रहता है कि किसी भी बच्चे के लिए पूरी दुनिया भर का इतिहास पढ़ पाना संभव नहीं है। और इसीलिए आप देखिए वो भारत के इतिहास से पूछ लेता है या उन घटनाओं से क्वेश्चंस पूछ लेता है जो विश्व में चर्चित रही हैं, जैसे पहला विश्व युद्ध हो गया, द्वितीय विश्व युद्ध हो गया। और इन सभी क्लासों के लिए आपका लूसेंट बुक रिव्यू, रिव्यू के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है, वहां जाकर आप लोग देखते रहिएगा।
तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं पुनर्जागरण को देखते हैं, इतिहास में पुनर्जागरण को देखते हैं। तो पुनर्जागरण का प्रारंभ इटली के फ्लोरेंस नगर से माना जाता है। अगर आपसे पूछे कि पुनर्जागरण का प्रारंभ कहाँ से हुआ था, तो इटली के फ्लोरेंस नगर से माना जाता है। इटली के महान कवि थे दांते और 1260 से 1331 तक 21 तक इनका समय रहता है, को पुनर्जागरण का अग्रदूत माना जाता है। क्या अग्रदूत माना जाता है? इनका जन्म फ्लोरेंस नगर में हुआ था। दांते ने प्राचीन लैटिन भाषा को छोड़कर तत्कालीन इटली की बोलचाल की भाषा टस्कन में डिवाइड कॉमेडी नामक काव्य लिखा था। डिवाइन कॉमेडी किसकी, किसका काव्य था? तो दांते का। और इसने दांते ने स्वर्ग और नरक की एक काल्पनिक यात्रा का वर्णन भी किया इसमें। दांते के बाद पुनर्जागरण की भावना का प्रश्रय देने वाला दूसरा व्यक्ति था पेट्रोक। और इस आप देखिए इसका जीवन काल रहता है 1304 से 1367 तक। पेट्रोक को मानववाद का संस्थापक भी कहते हैं। पेट्रोक को मानववाद का संस्थापक भी कहते हैं। वह इटली का निवासी था। इटालियन गद्य का जनक कहानीकार बोकोसियो को माना जाता है और कहानीकार बोकोसियो की डेका डेकामेरॉन प्रसिद्ध पुस्तक रही है। आधुनिक विश्व का प्रथम राजनीतिक चिंतक फ्लोरेंस निवासी मैकियावेली को माना जाता है। ठीक है, और मैकियावेली की प्रमुख पुस्तकों की बात करें तो the Prince हो गया, जो राज्य का एक नवीन चित्र प्रस्तुत करता है। मैकियावेली की इस पुस्तक को भी याद रखिएगा। आधुनिक राजनीतिक दर्शन का जनक अगर आपसे पूछे तो मैकियावेली ही को कहा जाता है आधुनिक राजनीतिक दर्शन का। पुनर्जागरण की भावना की पूर्ण अभिव्यक्ति इटली के तीन कलाकारों की कृतियों में मिलती है। एक तो आप देखेंगे इसमें कलाकार हैं Leonardo da Vinci, Michelangelo और राफेल। ठीक है, लियोनार्डो दा विंची एक बहुमुखी प्रतिभा संपन्न व्यक्ति था। वह चित्रकार, मूर्तिकार, इंजीनियर, वैज्ञानिक और दार्शनिक, कवि और गायक था। याद नहीं कि कई क्षेत्रों में महारत हासिल किए हुए था। Leonardo da Vinci, da Vinci the last supper और मोनालिसा नामक अमर चित्रों के रचयिता होने के कारण काफी से प्रसिद्धि मिली। अगर आपसे पूछे कि मोनालिसा किसका चित्र है तो याद रखिए लियो, लियोनार्डो दा विंची का है। The last सपर भी इसी का है। माइकल एंजेलो भी एक अद्भुत मूर्तिकार और चित्रकार था। और द लास्ट जजमेंट और the fall of man ये माइकल एंजेलो की कृतियां हैं। ठीक है, सिस्तान के गिरजाघर की छत में माइकल एंजेलो, एंजेलो के द्वारा, एंजेलो के द्वारा चित्र बनाए गए थे। राफेल भी इटली का एक चित्रकार था। इसकी सर्वश्रेष्ठ कृति रही है जीसस क्राइस्ट की माता मैडोना का चित्र। ठीक है, पुनर्जागरण काल में चित्रकला का जनक जियाटो था। जियाटो को माना जाता है पुनर्जागरण में। पुनर्जागरण काल का सर्वश्रेष्ठ निबंधकार रहा है इंग्लैंड का फ्रांसिस बेकन। क्या निबंधकार। हॉलैंड के इरा, इरासमस ने अपनी पुस्तक द प्रेज ऑफ फॉली में व्यंग्यात्मक ढंग से पादरियों के अनैतिक जीवन और ईसाई धर्म की कुरीतियों पर प्रहार किया। इंग्लैंड के लेखक थॉमस मूर ने अपनी पुस्तक यूटो यूटोपिया में आदर्श समाचार समाज का चित्र प्रस्तुत किया है। ये इंग्लैंड का लेखक था। मार्टिन लूथर का भी नाम आप लोगों ने सुना होगा। ये जर्मन भाषा में बाइबल का अनुवाद प्रस्तुत किया था इसने। Romeo and Juliet Shakespeare England की अमर कृति है। रोमियो एंड जूलियट को आप लोगों ने पढ़ा होगा, इससे जुड़ी कई कहानियां भी सुनी होगी। इंग्लैंड के रोजर बेकन को आधुनिक प्रयोगात्मक विज्ञान का जन्मदाता कहते हैं। पृथ्वी सौरमंडल का केंद्र है, इसका खंडन सर्वप्रथम पोलैंड निवासी कोपरनिकस ने किया था। ठीक है, गैलीलियो ने भी कोपरनिकस के सिद्धांत का समर्थन किया था। जर्मनी की प्रसिद्ध विज्ञान केपला या केपलर ने गणित की सहायता से सहायता से यह बतलाया था कि ग्रह सूर्य के चारों ओर, ग्रह जो होता है ये सूरों सूर्य के चारों ओर किस प्रकार घूमते हैं, ये केपलर ने बताया था। ये जर्मनी का प्रसिद्ध वैज्ञानिक हुआ था। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। न्यूटन, न्यूटन का नाम आप लोगों ने सुना होगा, इसने गुरुत्वाकर्षण के नियम का पता लगाया था। धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत सोलहवीं शताब्दी में होती है। धर्म सुधार आंदोलन का प्रवर्तक मार्टिन लूथर को माना जाता है। आप सभी को मालूम होना चाहिए, जो जर्मनी का रहने वाला था। इसने बाइबल के अनुवाद जर्मन भाषा में किया था। ठीक है, और धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत सबसे पहले इंग्लैंड में हुई थी। जॉन विक्लिफ, विक्लिफ के को धर्म सुधार आंदोलन का प्रातःकालीन तारा भी कहते हैं और इसके अनुयायी लोलार्ड्स कहलाते थे। अमेरिका की खोज क्रिस्टोफर कोलंबस ने की थी, ये भी याद रखिएगा। अमेरिगो विस्पुसी इटली के नाम पर अमेरिका का नाम अमेरिका पड़ा था। प्रशांत महासागर का नामकरण स्पेन निवासी मैगलन ने किया था। प्रशांत महासागर जो जितना बड़ा होता है ना, कहते हैं उतना शांत होता है। प्रशांत महासागर से इसकी तुलना कर सकते हैं आप लोग। समुद्री मार्ग से संपूर्ण विश्व का चक्कर लगाने वाला प्रथम व्यक्ति मैगलन था, ये भी आप लोग याद रखिएगा। फिर बात आती है अमेरिका की स्वतंत्रता की, अमेरिका की आज़ादी की। अमेरिका में ब्रिटिश औपनिवेशिक साम्राज्य की नींव जेम्स प्रथम के शासनकाल में डाली गई थी और अमेरिकी स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान इंग्लैंड का शासक जॉर्ज द्वितीय था और रेड इंडियन अमेरिका के अमेरिका के मूल निवासी थे, रेड इंडियन। ठीक है, और अमेरिका की को पूर्ण स्वतंत्रता 4 जुलाई 1776 को मिली थी। अमेरिका स्वतंत्रता की घोषणा नैसर्गिक अधिकार के सिद्धांत पर आधारित थी। अमेरिका का स्वतंत्र युद्ध आप देखेंगे सत्रह सौ तिरासी में पेरिस की संधि के तहत समाप्त हुआ था और इस संधि के अनुसार ब्रिटेन ने उत्तरी अमेरिका के तेरह अंग्रेजी उपनिवेशों को की स्वतंत्रता स्वीकार कर ली थी। अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम में लफायते के नेतृत्व में फ्रांसीसी सेना ने इंग्लैंड के विरुद्ध भाग लिया था। सप्तवर्षीय युद्ध भी आप लोगों ने सुना होगा, ये इंग्लैंड की काफी आर्थिक क्षति हुई थी इससे।
इस क्षतिपूर्ति हेतु तत्कालीन प्रधानमंत्री ग्रेनविले ने 1765 में स्टाम्प एक्ट पारित किया, जिसके अनुसार सभी अदालती कागजों, अखबारों और बी पर 20 शिलिंग का स्टाम्प लगना अनिवार्य था। आजकल भी आप तो स्टाम्प देखते होंगे ना। सत्रह सौ सड़सठ में ब्रिटिश संसद ने कागज, सीसा, चाय और रोगन जैसे उपभोक्ता वस्तुओं पर भी कर लगाया था और उपनिवेशवासियों ने इस इन करों का व्यापक विरोध किया और सैमुअल एडम्स ने प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं का नारा भी दिया था। सप्तवर्षीय युद्ध की बात करें तो इंग्लैंड और फ्रांस के बीच हुआ था और ये आप देखेंगे सत्रह सौ छप्पन से सत्रह सौ तिरसठ के बीच चला था, तो इसे भी याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन बन गया कई बार। स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान उपनिवेशवासियों ने स्वाधीनता के पुत्र और स्वाधीनता की पुत्रियां नामक संस्थाएं बनाई जो ब्रिटिश सरकार की कार्यवाहियों का विरोध करती थी। सत्रह सौ छिहत्तर में थॉमस पेन की लघु पत्रिका कॉमन सेंस प्रकाशित हुई थी। इसमें अत्यंत प्रभावशाली उत्तेजक शैली में स्वतंत्रता की आवश्यकता पर बल दिया गया था। थॉमस पेन ने राइट्स ऑफ मैन की भी रचना की थी। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का नायक जॉर्ज वॉशिंगटन थे, जो बाद में आप देखते हैं कि अमेरिका का प्रथम राष्ट्रपति भी बने थे। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का तत्कालीन कारण कारण था बॉस्टन की चाय पार्टी। ठीक है, ये जरूर याद रखिएगा, ये क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। ये सोलह दिसंबर सोलह दिसंबर सत्रह सौ तिहत्तर की घटना है और इसी कारण अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम प्रारंभ हुआ था। इस घटना का नायक था सैमुअल एडम्स। पंद्रह पाँच सितंबर सत्रह सौ चौहत्तर को तेरह उपनिवेशों के प्रतिनिधियों का फिलाडेल्फिया शहर में एक महादेशीय सम्मेलन आयोजित किया गया था, जिसमें ब्रिटिश कानूनों का विरोध और व्यापार के बहिष्कार का निर्णय लिया गया था। फिर आप देखेंगे 18 अप्रैल सत्रह सौ पचहत्तर को ब्रिटिश सेना और उपनिवेशवासियों के बीच बीच लेक्सिंगटन में प्रथम संघर्ष हुआ था। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा, रखना भी चाहिए याद आपके पास, और किसी के पास दूसरा ऑप्शन भी नहीं है। देखिए सीधी सी बात है कि जो पॉइंट याद नहीं हो रहे हैं उन्हें याद रख लीजिएगा। एक बार lucent को वैसे पढ़ लेना और फिर आप देखें कि जो समझ में आ जाता है ठीक है, जो छूट रहा हो उसे याद रखने के सिवाय आपके पास भी कोई ऑप्शन भी नहीं है। चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर में फिलाडेल्फिया में दूसरा महादेशीय सम्मेलन हुआ, जिसमें थॉमस जेफरसन द्वारा तैयार किया गया स्वतंत्रता का घोषणा पत्र जारी किया गया था। प्रजातंत्र की स्थापना सर्वप्रथम अमेरिका में हुई थी। इसे ही आधुनिक गणतंत्र की जननी भी हम लोग कहते हैं। धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना भी सर्वप्रथम अमेरिका में भी हुई थी। संसार में सर्वप्रथम लिखित संविधान भी संयुक्त राज्य अमेरिका में सत्रह सौ नवासी में लागू हुआ था, जिसमें महिलाओं को संपत्ति का अधिकार भी मिला था। उत्तराधिकार कानून को भी न्यायसंगत बनाया गया था। इसमें मॉन्टेस्क्यू के शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत को मान्यता इसी में मिली थी। सत्रह सौ इक्यासी में आप देखेंगे उपनिवेशी सेना के सम्मुख आत्मसमर्पण करने वाला ब्रिटेन का सेनापति लॉर्ड कॉर्नवालिस ही था।
और अमेरिका में से बड़ी हार मिली थी। अमेरिका विश्व का पहला देश है जिसने मनुष्य की समानता और उसके मौलिक अधिकारों की घोषणा की थी। जो आप लोग मौलिक अधिकार देखते हैं ना, इस तरह का कोई प्रावधान सबसे पहले अमेरिका में ही आया हुआ था। अमेरिका में आप देखेंगे दासों के आयात को आठ अठारह सौ आठ में अवैध घोषित कर दिया गया था। अब्राहम लिंकन अमेरिका के राष्ट्रपति 1860 में बने थे। और अमेरिका में गृह युद्ध की शुरुआत आप देखें तो 12 अप्रैल 1861 में दक्षिण और उत्तरी राज्यों के बीच हुआ था। दक्षिणी राज्य दासता के समर्थक थे और उत्तरी राज्य आप देखेंगे इसके विरोधी थे। क्या थे? विरोधी थे। और अमेरिका गृह युद्ध की शुरुआत दक्षिण दक्षिणी कैरोलियन राज कैरोलिना राज्य से हुई थी और इस युद्ध के फलस्वरूप ही दास प्रथा का अंत हो गया था। फिर आप देखेंगे 1 जनवरी अठारह को अब्राहम लिंकन ने दास प्रथा का उन्मूलन किया था। और प्रजातंत्र जनता का जनता के द्वारा और जनता के लिए शासन है, प्रजातंत्र की यह परिभाषा अब्राहम लिंकन ने ही दी थी। अब्राहम लिंकन की हत्या जॉन विल्कीज ब्रूस नामक व्यक्ति ने कब कर दी थी? ये 14 अप्रैल अठारह सौ पैंसठ की बात है। अमेरिकी गृह युद्ध की समाप्ति हुई थी आप देखिए 26 मई अठारह सौ पैंसठ में। और अमेरिका फिलोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना बेंजामिन फ्रैंकलिन ने की थी, इसे भी याद रखिएगा। ये अमेरिका की स्वतंत्रता हो जाती है। फिर आप देखेंगे कि फ्रांस में भी राज्य क्रांति हुई थी। फ्रांस की राज्य क्रांति होती है सत्रह सौ नवासी में लुई सोलहवें के शासनकाल में, और इस समय फ्रांस में सामंती व्यवस्था थी। चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी को क्रांतिकारियों ने बास्तील के कारागृह पर का फाटक तोड़कर बंदियों को छुड़ा लिया था, मुक्त कर दिया था। और तब से चौदह जुलाई को फ्रांस में राष्ट्रीय दिवस स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं। ठीक है। और समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व का नारा फ्रांस की राज्य क्रांति की देन है। मैं ही राज्य हूं और मेरे शब्द ही कानून है, यह कथन किसका था? लुइस चौदहवा का। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछ ले, हो सकता है। राजा की निरंकुशता और स्वेच्छाचारिता पर अंकुश लगाने के लिए फ्रांस में पार्लिमा नामक संस्था की, जिसकी संख्या सत्रह थी और जिसका गठन न्यायालय के रूप में किया गया था। न्यायाधीशों का पद कुलीन वर्ग के लिए सुरक्षित होता था और ये पद वंश अनु ये पद वंश क्रमानुगत होता था। वर्साय के शीश महल का निर्माण लुई चौदहवें ने किया था। वर्साय को फ्रांस की राजधानी लुई चौदहवें ने ही बनाई थी। लुई सोलहवां आप देखेंगे कि सत्रह सौ चौहत्तर में फ्रांस की गद्दी पर बैठता है। कब? सत्रह सौ चौहत्तर में। और लुई सोलहवें की पत्नी मैरी एंटोनेट ऑस्ट्रिया की राजकुमारी थी और राष्ट्र की समा, समाधि वर्साय का भड़कीला राजदरबार था। लुई सोलहवां को देशद्रोह के अपराध में फांसी दे दी गई थी। आप समझ रहे हैं, राजाओं को भी फांसी दी जाती थी उस समय। क्या हालत रही होगी आप सोचिए।
ठीक है, और टेले एक प्रकार का भूमि कर हुआ करता था और टीथे एक प्रकार का धार्मिक कर हुआ करता था जिसे चर्च को देना पड़ता था। फ्रांसीसी क्रांति ने में वाल, वाल्टेयर, मॉन्टेस्क्यू और रूसी रूस में रूसों ने सर्वाधिक योगदान किया था, सर्वाधिक योगदान किया था। वॉल्टेयर चर्च का विरोधी था और रूसो फ्रांस में प्रजातंत्र प्रजातंत्रात्मक शासन पद्धति का समर्थक था। और सौ चूहों की अपेक्षा एक सिंह का शासन उत्तम है, यह कथन किसका था बताइए, किसका था? वाल्टेयर का। किसका? वाल्टेयर का। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखना चाहिए। मुझे लगता है कि कोई ऑप्शन भी नहीं है, बता रहा हूं ना बार बार। सोशल कॉन्टेक्ट रूसो की व लेटर्स ऑन इंग्लिश वाल्टेयर की रचना थी। इस तरह की रचनाओं से भी पूछ लेता है। कानून की आत्मा की र, की रचना किसने की थी? कानून कानून की आत्मा की रचना मॉन्टेस्क्यू ने की थी और जिसके ने जिसमें सरकार के तीन अंगों कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका को अलग अलग करने के विषय में बात बताकर शक्ति पृथक्करण सिद्धांत का पोषण किया था। आज भी आप देखते हैं कि इन तीनों के नाम आप लोग संविधान में जरूर पढ़ते होंगे। फ्रांस की क्रांति का सबसे महत्वपूर्ण नारा था समानता, और या फिर जिसे जिस जिसे क्या समानता जिस मध्यम वर्ग से आगाज किया था, स्वतंत्रता एवं बंधुत्व भी क्रांति का नारा था। अठारहवीं शताब्दी में फ्रांसीसी समाज तीन स्टेट्स अर्थात तीन श्रेणियों में बटा हुआ था। प्रथम स्टेट्स पादरी होते थे, द्वितीय स्टेट्स में अभिजात वर्ग होता था, जबकि तृतीय स्टेट में आप देखेंगे इसमें देश की नब्बे परसेंट जनता थी और इन्हें सभी प्रकार के कर देने ही पड़ते थे। इस वर्ग में व्यापारी, डॉक्टर, वकील, जज, अध्यापक, शिक्षक, लेखक, शिल्पी, किसान, मजदूर सभी शामिल हुआ करते थे। ठीक है, और फ्रांस की राज्य क्रांति के समय फ्रांस की मुद्रा लिब्रे थी। क्या थी? लिब्रे थी। स्टेट्स जनरल के अधिवेशन की शुरुआत पाँच मई सत्रह सौ नवासी में हुई थी। मापतौल का दशमलव प्रणाली भी फ्रांस की ही then है। राष्ट्र सांस्कृतिक राष्ट्रीयता का जनक हार्डर को कहा जाता है। नेपोलियन की अगर हम लोग जन्म की बात करें तो पंद्रह अगस्त सत्रह सौ उनहत्तर में कुर्सी का द्वीप पर हुआ था, जो कि कुर्सी का द्वीप की जो राजधानी थी ना अजासियो में हुआ था इसका, नेपोलियन का पंद्रह अगस्त सत्रह सौ उनहत्तर को। नेपोलियन के पिता की बात करें तो कार्लो बोनापार्ट इसका पिता था। नेपोलियन ने ब्रिटेन के सैनिक अकादमी में शिक्षा ली थी और सत्रह सौ छियानवे नेपोलियन में इटली में ऑस्ट्रिया के प्रमुख को समा सामंत किया था। क्या किया था? समाप्त किया था इसने।
और फिर आप, फिर आप देखेंगे फ्रांस में डायरेक्टी के शासन का अंत 1799 में हुआ। नेपोलियन 1799 में प्रथम कौंसल बना और 1802 में जीवन भर के लिए कौंसिल बन जाता है। 1804 में आप देखेंगे नेपोलियन फ्रांस का सम्राट बन जाता है। एक छोटे से पद से आप देखिए किस तरह से बढ़ता जा रहा है। आधुनिक फ्रांस का निर्माता नेपोलियन को माना जाता है। नेपोलियन ने ही सर्वप्रथम इंग्लैंड को बनियों का देश कहा था। किसका? बनियों का देश कहा था। नेपोलियन ने पत, ने पत्नी जोजे जोजेफाइन को तलाक देकर ऑस्ट्रिया की राजकुमारी मोरिया लुइसा से शादी की थी। टॉल्फर टॉलफगर का युद्ध 21 अक्टूबर 1805 में इंग्लैंड और नेपोलियन के बीच हुआ था। नेपोलियन ने Bank ऑफ फ्रांस की स्थापना सन 1800 में की थी। नेपोलियन ने कानूनों का संग्रह तैयार करवाया जिसे नेपोलियन का कोड कहा था। नेपोलियन को नील नदी के युद्ध में अंग्रेजी अंग्रेजी जहाज बेड़े के नायक नेल्सन के हाथों द्वारा पूरी तरह से पराजित होना पड़ा था। और यूरोप के राष्ट्रों ने मिलकर 1813 में नेपोलियन को नेपोलियन को अठारह में नेपोलियन को लिपजिग लिपजिग नामक स्थान पर हरा दिया था। उसे बंदी बनाकर एल्बा के टापू पर भेज दिया था, परंतु वह लंबा एल्बा से भाग निकला था और पुनः फ्रांस का सम्राट बन गया था। और अंततः मित्र राष्ट्रों की सेना ने नेपोलियन को 18 जून 18 जून 1815 को वा, वाटरलू की युद्ध में पराजित कर बंदी बना लिया था। उसे सेंट हेलेना द्वीप पर भेज दिया था। वहाँ 1821 में उसकी मृत्यु हो गई थी और नेपोलियन लिटरल कारपोरल का के नाम से भी जाना जाता है। इन सभी को नेपोलियन के बारे में याद रखिए, नेपोलियन से क्वेश्चन आते रहते हैं आपकी परीक्षा में। नेपोलियन के पतन का कारण था उसका रूस पर आक्रमण, रूस पर आक्रमण। इंग्लैंड के वाणिज्य एवं व्यापार का बहिष्कार करने के लिए नेपोलियन ने महाद्वीपीय व्यवस्था का सूत्रपात भी किया था। वियना कांग्रेस समझौता के तहत यूरोप के राष्ट्रों ने 1815 में फ्रांस के प्रभुत्व को समाप्त कर किया था। रूस पहले से ही आप देखिए शक्तिशाली रहा है, ये आप लोग कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? शक्तिशाली रहा है, ऐसा मानते हैं। और मानते क्या है, आज भी आप देखिए रूस काफी शक्तिशाली माना भी जा रहा है, माना जा रहा है या नहीं माना जा रहा है। फिर आता है आपका इटली का एकीकरण। किसका? इटली का। 19वीं सदी के पूर्वार्ध में इटली में 13 राज्य थे। कितने? 13। और इटली के एकीकरण का जनक जोसेफ मेजनी को माना जाता है। मेजनी का जन्म हुआ था जेनेवा में। और इटली के एकीकरण में सबसे बड़ा बाधक था ऑस्ट्रिया, ठीक है। और इटली के इटली के एकीकरण में सार्डिनिया, पीडमोंट राज्य ने अगुवाई की थी। और इटली की समस्या को काउंट कावूर ने अंतर्राष्ट्रीय समस्या बना दिया था। और इटली के एकीकरण की तलवार गैरीबाल्डी को कहा जाता है। और इटली के एकीकरण का श्रेय मेजनी, काउंट कावूर और गैरीबाल्डी को दिया जाता है। यंग इटली की स्थापना की बात करें तो 1831 में जोसेफ मेजनी ने की थी।
गैरीबाल्डी लाल कुर्ती नाम से सेना का संगठन भी किया था इसने। कार्बोनरी सोसाइटी के संस्थापक था गेवर्टी, ठीक है, गेवर्टी। वेक्टर एमुनुअल सार्डिनिया का शासक था। इटली के एकीकरण की शुरुआत लोम्बार्डी और सार्डिनिया राज्यों के मेल से हुई थी। और इटली राष्ट्र का जन्म 2 अप्रैल 1860 को माना जाता है, 2 अप्रैल 1860 को। और 1871 में रोम को संयुक्त इटली की राजधानी घोषित किया गया था। यदि समाज में क्रांति लानी हो तो क्रांति का नेतृत्व नौ युवकों के हाथ में दे दें, यह कथन जोसेफ मेजनी का था। नौ युवकों, आप देखिए युवा वर्ग का क्या हाल है देश में। इटली का एकीकरण 1871 में काउंटर, काउंट कावूर ने किया था और इटली की एकता का जन्मदाता नेपोलियन को माना जाता है। फिर आता है आपका जर्मनी का, किसका? जर्मनी का एकीकरण। जर्मनी का एकीकरण बिस्मार्क ने किया था। बिस्मार्क प्रसा के शासक विलियम प्रथम का प्रधानमंत्री था और जर्मनी का सबसे सबसे शक्तिशाली राज्य था प्रसा। और बिस्मार्क जर्मनी का एकीकरण प्रसा के नेतृत्व में चाहता था और विलियम को जर्मन संघ के सम्राट का ताज 8 फरवरी 1871 को पहनाया गया था। बिस्मार्क को सबसे पहले सबसे अधिक भय फ्रांस से था। किससे? फ्रांस से। जर्मनी में राष्ट्रीयता का संदेशवाहक नेपोलियन बोनापार्ट को माना जाता है और जर्मनी के आर्थिक राष्ट्रवाद का पिता फ्रेडरिक लिस्ट को माना जाता है। जर्मनी राष्ट्रसभा को डाइट के नाम से आप लोग जानते हैं, यह फ्रैंकफर्ट में होती थी। फिर आप देखेंगे 1815 से लेकर 1850 में के बीच जर्मन साम्राज्य का ऑस्ट्रिया का आधिपत्य था और ऑस्ट्रिया का चांसलर मैटरनिक था इस समय। एकीकृत जर्मनी जर्मन राष्ट्र के निर्माण में राके, बोमर, लसर इत्यादि दार्शनिकों ने महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाई थी। फ्रैंकफर्ट संविधान सभा का गठन आप देखेंगे मई 1848 में हुआ था। विलियम प्रथम के शासनकाल में प्रसा का रक्षा मंत्री वान रून और सेनापति वान माल्टेक था। 23 सितंबर अठारह सौ बासठ को बिस्मार्क प्रसा का चांसलर बना था, चांसलर बन गया था। बिस्मार्क की अगर जन्म की बात करें तो 1 अप्रैल 1815 को विडर ब्रेडनबर्ग में बर्ग में हुआ था और विलियम प्रथम ने बिस्मार्क को बाजीगर कहा था। सेरिजुआ के युद्ध में 1866 की बात है, ऑस्ट्रिया ने प्रसा के आगे आत्मसमर्पण कर दिया था, हार मान ली थी। 23 अगस्त 1866 को प्रयाग प्रयाग संधि संधि के तहत ऑस्ट्रिया जर्मन और संघ में शामिल हो गया था, प्रयाग, ठीक है। फिर आप देखेंगे फ्रांस और प्रसा के बीच का सेडान का युद्ध, ये 15 जुलाई 1870 को हुआ। नेपोलियन तृतीय ने प्रसा के आगे 1 सितंबर 1870 को आत्मसमर्पण कर दिया था। बिस्मार्क ने जर्मनी के सम्राट विलियम प्रथम का राज्याभिषेक वर्सार वर्सार के महल में किया था। फ्रैंकफर्ट की संधि आप देखें कि कब हुई थी, 10 मई 1861 को, माफ करिए 71 को, फ्रांस और प्रसा के बीच। सूडान के युद्ध के बाद जर्मनी का एकीकरण संभव हो चुका था, सूडान के युद्ध के बाद। फिर फिर देखेंगे आप लोग क्या है, फिर आता है आपका रूसी क्रांति होती है। और समाजवाद शब्द का प्रयोग सबसे पहले रॉबर्ट ओवेन ने किया था। वह वेल्स वेल्स का रहने वाला था। आदर्शवादी समाज का प्रवक्ता रॉबर्ट ओवेन को माना जाता है। वैज्ञानिक समाजवाद का संस्थापक कार्ल मार्क्स को जाता है। कार्ल मार्क्स जर्मनी का निवासी था। कार्ल मार्क्स ने दास कैपिटल और कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो नामक पुस्तकें लिखी थी। इनसे क्वेश्चंस कई बार पूछ लिया इन पुस्तकों के बारे में, तो याद रखिएगा। फ्रांसीसी साम्यवाद का जनक सेंट साइमन को माना जाता है। केवियन सोशलिज्म का नेतृत्व जॉर्ज बर्नार्ड शो ने किया था। लंदन में फेबियन सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ चौरासी में हुई थी। दुनिया के मजदूरों एक हो, हो का नारा कार्ल मार्क्स ने दिया था। रूस के शासक को जार कहा जाता था। वह जार शाही व्यवस्था मार्च 1917 को समाप्त हुई थी। जार मुक्तिदाता के नाम से अलेक्जेंडर द्वितीय को जाना जाता है, जार मुक्तिदाता। रूस का अंतिम अगर जार शासक देखें तो आप देखेंगे जार निकोलस द्वितीय था। और 1917 में आप देखेंगे हुई रूसी क्रांति का तत्कालीन कारण प्रथम विश्व युद्ध में रूस की पराजय ही थी। पहले विश्व युद्ध में रूस पराजय हो गया था। फिर आप देखेंगे 7 नवंबर 1917 को बोल्शेविक क्रांति का नेता लेनिन था। लेनिन ने चेका चेका का गठन किया था। लाल सेना का संगठन ट्रा, ट्रॉट्स्की ने किया था। रूस के जार शासक अलेक्जेंडर द्वितीय की हत्या बम विस्फोट में हुई थी। एक जार एक चर्च और एक रूस का नारा जार निकोलस द्वितीय ने दिया था। रूस में सबसे अधिक संख्या जनसंख्या स्लाव लोगों की थी। अन्ना कैरेनिना के लेखक लियो टॉल्स्टॉय थे, ये भी याद रखिएगा। शून्यवाद का जनक कौन था? शून्यवाद का जनक जनक तुर्गनेव को माना जाता है। और रूसी साम्राज्य साम्यवाद का जनक प्लेखानोव को माना जाता है। सोशल डेमोक्रेटिक दल की स्थापना 1903 में रूस में हुई थी। यह दो गुटों में विभाजित हो गया था, बोल्शेविक और मेंशेविक। ठीक है, बोल्शेविक का अर्थ था बहुसंख्यक और मेंशेविक का अर्थ था अल्पसंख्यक। बोल्शेविक दल का नेता लेनिन हुआ, आगे चल के आप देखेंगे। और सोलह अप्रैल 1917 में लेनिन ने रूस में क्रांतिकारी योजना विकसित की और जो अप्रैल थीसिस के नाम से जानी जाती थी। 1921 में आप देखेंगे लेनिन लेनिन ने रूस में नई आर्थिक नीति लागू की थी। आधुनिक रूस का निर्माता स्टालिन को माना जाता है। आधुनिक रूस का निर्माता स्टालिन को। लेनिन की मृत्यु 1924 में हो गई थी। और राइट्स ऑफ मैन का लेखक टॉपर थॉमस पेन था। मदर की रचना मैक्सम गॉर्की ने की थी। और स्थायी क्रांति के सिद्धांत का प्रवर्तक ट्रॉट्स्की थे। और आप देखेंगे प्रथम विश्व युद्ध के दौरान लेनिन का नारा था युद्ध का अंत करो। लेनिन का नारा क्या था? युद्ध का अंत करो। कार्ल मार्क्स का आजीवन साथी रहा है फ्रेडरिक एंजल्स। Frederick Engels.
फिर आपकी आती है औद्योगिक क्रांति। क्या? औद्योगिक क्रांति। और इसमें अगर आप देखें तो औद्योगिक क्रांति की शुरुआत इंग्लैंड में हुई थी। सबसे पहले तो क्वेश्चन यही बन जाता है कई बार, औद्योगिक क्रांति की शुरुआत कहाँ हुई थी? इंग्लैंड में। और क्योंकि इंग्लैंड के पास उपनिवेशों के कारण कच्चे माल और पूंजी की अधिकता होती थी, इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति की शुरुआत सूती कपड़ा उद्योग से हुई थी। और सबसे पहले स्कॉटलैंड के मैकेडम नामक व्यक्तियों ने पक्की सड़कों, सड़क बनाने की विधि निकाली थी। स्कॉटलैंड के मैकेडम नामक व्यक्तियों ने 1761 में ब्रेंडले नामक इंजीनियर ने मैनचेस्टर से बर्सले तक नहर बनाई थी। 1814 में जॉर्ज स्टीफनसन ने पहला भाप से चलने वाला Railway इंजन रॉकेट बनाया था। तो ये भी याद रखिएगा। औद्योगिक क्रांति की दौड़ में जर्मनी इंग्लैंड का प्रतिद्वंदी था। और औद्योगिक क्रांति के हुए आविष्कार में आप देखेंगे तो ये आविष्कार हो गए, आविष्कारक हो गए और वर्ष हो गए। तेज चलने वाला शटल ये जान इसके बार आविष्कारक थे, 1733 की बात है। स्पिनिंग जेनी ये जेम्स हार्ग्रीव्स थे और 1765 की बात है। स्पिनिंग जेनी पानी की शक्ति से चलित रिचर्ड आर्कराइट थे 1767 में। स्पिनिंग म्यूल क्रॉम्पटन इसके आविष्कारक थे, 1776 की बात है। घोड़ा द्वारा चलाए जाने वाला करघा कार्ट राइट इसके संस्थापक थे। सेफ्टी लैंप हम्फ्री, हम्फ्री इसके संस्थापक थे डेवी और 1815 की बात है। फिर आप देखिए इंग्लैंड में क्रांति होती है, इसको भी देख लीजिए, जरूरत है। तो इंग्लैंड में आप देखेंगे कि गृह युद्ध चार्ल्स प्रथम के शासनकाल में 1642 में होता है। इंग्लैंड में गौरवपूर्ण क्रांति 1688 में हुई। उस समय इंग्लैंड का शासक था जेम्स द्वितीय। और सप्तवर्षीय युद्ध इंग्लैंड और फ्रांस के बीच आपको बता चुका हूं पहले भी 1756 से 1763 के बीच हुआ था। गुलाबों का युद्ध इंग्लैंड में हुआ था, गुलाबों का युद्ध इंग्लैंड में ही हुआ था। इंग्लैंड के सामंतों ने राजा जॉन को सन 1215 में एकाधिकार, एक अधिकार पत्र पर हस्ताक्षर करने को मजबूर किया था और इस अधिकार पत्र को मैग्ना कार्टा कहा जाता है। यह सर्वसाधारण के अधिकारों का, का घोषणा पत्र था। ट्यूडर वंश के शक्तिशाली राजाओं के शासनकाल में संसद उनके हाथों की कठपुतली बन चुकी थी। एलिजाबेथ प्रथम का संबंध ट्यूडर वंश से था और इंग्लैंड में गृह युद्ध 7 वर्षों तक चला था। कितना? 7। इंग्लैंड में राजा चार्ल्स प्रथम को फांसी की सजा दी गई थी। गृह युद्ध के दौरान राजा के समर्थकों को कैवेलियर कहा गया और संसद के समर्थकों को राउंड हेड्स कहा गया था। ठीक है, फिर आप देखते हैं कि प्रथम विश्व युद्ध आ जाता है आपका। क्या? प्रथम विश्व युद्ध आ जाता है।
और इसमें देखेंगे प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत 28 जुलाई 1914 को हो जाती है। इस डेट को जरूर याद रखिए, 28 जुलाई 1913 को। और इसके ऑस्ट्रिया के द्वारा सर्बिया पर आक्रमण किए जाने के साथ शुरू हुई थी। यह चार वर्षों तक चला था। इसमें सैंतीस देशों ने भाग लिया था। कितने? चार वर्षों तक चला था, सैंतीस देशों ने भाग लिया था। इसका शुरू हुआ था कैसे? ऑस्ट्रिया द्वारा, ऑस्ट्रेलिया नहीं, ऑस्ट्रिया द्वारा किस पर? सर्बिया पर आक्रमण किया गया था। और प्रथम विश्व युद्ध का तत्कालिक कारण था ऑस्ट्रिया ऑस्ट्रिया के राम राजकुमार आर्क ड्यूक फर्डिनेंड की बोस्निया की राजधानी सेरो सेराजेवो में 28 जून 28 जून 1914 को इनकी हत्या की गई थी। और प्रथम विश्व युद्ध में संपूर्ण संपूर्ण दुनिया यानी कि विश्व दो खेमों में बंट गया था। एक तरफ थे मित्र राष्ट्र और एक तरफ थे धुरी राष्ट्र। अगर धुरी राष्ट्रों की नेतृत्व की बात करें तो जर्मनी कर रहा था। कौन कर रहा था? जर्मनी कर रहा था। और इसमें शामिल अन्य देशों में ऑस्ट्रिया हो गया, हंगरी हो गया, तुर्की, बुल्गारिया और इटली थे। और मित्र राष्ट्रों में आप देखेंगे इंग्लैंड, जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस और फ्रांस शामिल थे। गुप्त संधियों की प्रणाली यूरोप में गुट एवं यूरोप में गुटबंदी का जनक जर्मनी के चांसलर बिस्मार्क को माना जाता है। ये भी आप लोग याद रखिएगा। प्रथम विश्व युद्ध से क्वेश्चन कई बार पूछ लिए हैं आपकी परीक्षा में, कई परीक्षा, हर परीक्षा में लगभग आते रहते हैं। ऑस्ट्रेलिया जर्मनी के बीच, ऑस्ट्रिया जर्मनी और इटली के बीच त्रिगुट का निर्माण अठारह सौ बयासी में होता है। और त्रिगुट का सदस्य होने के बावजूद इटली द्वारा इटली द्वारा इटली के द्वारा एक सेकंड रुकिए, इटली द्वारा कुछ समय तक तटस्थ रहा और अंततः वह 26 अप्रैल 1915 को ऑस्ट्रिया ऑस्ट्रिया और हंगरी और जर्मनी के खिलाफ युद्ध में शामिल हो गया था। सर्बिया की गुप्त क्रांतिकारी संस्था थी, कौन थी? ये थी काला हाथ, काला हाथ। रूस जापान युद्ध 1904-5 में हुआ था और इसका अंत अगर पूछे तो अमेरिकी राष्ट्रपति रोज रूजवेल्ट की मध्यस्थता से हुआ था रूस जापान के बीच। मोरक्को संकट 1906 में पैदा हुआ था। कब? 1906 में। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जर्मनी ने रूस पर आक्रमण 1 अगस्त 1914 में और फ्रांस पर आक्रमण आप देखेंगे 3 अगस्त 1914 में किया था, ठीक है। और 4 अगस्त 1914 को इंग्लैंड प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हो गया था, 4 अगस्त। 26 अप्रैल 1915 को इटली मित्र राष्ट्रों की ओर से प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हो गया था, मित्र राष्ट्रों की तरफ से। प्रथम विश्व युद्ध के समय अमेरिका का राष्ट्रपति कौन था बताइए? वुडरो विल्सन। ये भी आप याद रखिए, ये भी पूछ लेता है। अमेरिका 6 अप्रैल 1917 को प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हुआ था और जर्मनी की यू बोट द्वारा इंग्लैंड के लुसितानिया नामक जहाज को डुबाने के बाद अमेरिका प्रथम विश्व युद्ध में शामिल हो गया था, क्योंकि उस जहाज में मरने वाले ग्यारह सौ तिरपन व्यक्तियों में एक सौ 28 व्यक्ति अमेरिकी थे। जुलाई 1918 में ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका ने संयुक्त सैनिक अभियान आरंभ किया था और जर्मनी और उसके सहयोगी देशों के देशों की हार होने लगी। और सितंबर 1918 में बुल्गारिया, अक्टूबर 1918 में तुर्की, 3 नवंबर 1918 को ऑस्ट्रेलिया तथा हंगरी के सम्राट ने आत्मसमर्पण कर दिया था। और जनवरी जर्मन सम्राट कैंसर विलियम द्वितीय ने 10 नवंबर 1918 को अपने पद से इस्तीफा दे दिया था और हॉलैंड भाग गए थे। और ऐसी अवस्था में समाजवादी प्रजातांत्रिक दल ने सत्ता अपने हाथों में लेकर एक तंत्र के स्थान पर गणतंत्र की स्थापना की और अपने नेता फ्रेडरिक एबर्ट को जर्मनी का चांसलर बनाया था, जिसने 11 नवंबर 1918 को युद्ध विराम की संधि पर हस्ताक्षर कर दिया था। उसके फलस्वरूप आप देखेंगे पहला विश्व युद्ध खत्म हो जाता है। और 18 जून 1919 को पेरिस पेरिस शांति पेरिस शांति सम्मेलन हुआ था 1919 में, जिसमें 27 देशों ने भाग लिया था। मगर आप देखें तो शांति संधियों की शर्तें केवल तीन देश ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका तय कर रहे थे। पेरिस शांति सम्मेलन शांति सम्मेलन में शांति संधियों की शर्तें निर्धारित करने में जिन राष्ट्र अध्यक्षों की मुख्य भूमिका निभाई थी, वे अमेरिकी राष्ट्रपति विल्सन, वुडरो विल्सन, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री लॉयड जॉर्ज और फ्रांस के प्रधानमंत्री जॉर्ज क्लेमेसो थे। वर्साय की संधि भी आप लोगों ने सुनी होगी। ये आप देखें कि वर्साय की संधि कब हुई थी? 28 जून 1919 को जर्मनी के साथ हुई थी। संधि के तहत जर्मनी की सेना एक लाख तक सीमित कर दी गई थी। उससे वायुसेना और पनडुब्बियों रखने के अधिकार छीन लिए गए थे। जर्मनी के जर्मनी के सारे उपनिवेश विजित राष्ट्रों में आपस में बांट दिए गए थे। युद्ध के हर्जाने के रूप में जर्मनी से छह अरब दस करोड़ पाउंड की राशि मांग की गई थी। यानी कि जर्मनी को बहुत बुरी तरह से इसमें आप सोचिए नुकसान हो, हुआ था। अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में प्रथम विश्व युद्ध का सबसे बड़ा योगदान राष्ट्र संघ की स्थापना। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान होने वाली वर्साय की संधि में द्वितीय विश्व युद्ध का बीजारोपण हुआ था। आगे चल के यही कारण बनता है। फिर आता है आपका चीनी चीनी क्रांति। मंचू राजवंश का पतन 1911 में होता है और 1911 में हुई चीनी क्रांति का नायक सन यात सेन था। कौन था? सन यात सेन। 1905 में सन यात सेन ने तुंग मेंग दल की स्थापना की, जिसका उद्देश्य चीन में मंचू वंश के शासन को समाप्त करना ही था। क्रांतिकारियों ने 29 दिसंबर 1911 को सन यात सेन को अपनी सरकार का अध्यक्ष बनाया था। क्या बनाया था? अध्यक्ष बनाया था। कोविनेड कोविनेड लीग सोसाइटी का संस्थापक सन यात सेन ही था। 1911 में क्रांति के बाद चीन ने चीन में गणतंत्र शासन पद्धति की स्थापना हुई। युआन सी काई के समर्थन समर्थन में सन यात सेन ने अपना नेतृत्व वापस ले लिया था। 1912 में आप देखेंगे सन यात सेन ने को मिन तांग पार्टी की स्थापना की। इस पार्टी के पुनर्गठन के लिए सैन सेन ने माइकल बेरोदिन को आमंत्रित किया था। डॉक्टर सन यात सेन ने अपनी सेना के संगठन के लिए जनरल गैलेन को चुना था। डॉक्टर सन यात सेन के तीन सिद्धांत थे, एक तो राष्ट्रवाद, लोकतंत्रवाद और सामाजिक न्याय। ठीक है, डॉक्टर सन यात सेन को चीन का राष्ट्रपिता कहते हैं, ये जरूर याद रखिएगा। चीन का राष्ट्रपिता सन यात सेन को, भारत का राष्ट्रपिता आप लोगों को बताना है। तांग वंश, चीन में तांग राजवंश के तहत एक साम्राज्य स्थापित हुआ था जो लगभग 300 वर्षों तक सातवीं से नौवीं सदी तक सत्ता में रहा। इसकी राजधानी सियान दुनिया की में के सबसे बड़े नगरों में से एक थी। तांग साम्राज्य परीक्षा के माध्यम से नियुक्ति की नौकरशाही द्वारा प्रशासित होता था। डॉक्टर सन यात सेन की डेथ होती है 1925 में, मौत। और डॉक्टर सन यात सेन की मृत्यु के बाद आप देखेंगे चियांग काई सेक ने 1926 में कुओमिन्तांग पार्टी का नेतृत्व संभाला। 1927 में कुओमिन्तांग पार्टी ने साम्यवादी लोग लोग अलग हुए। चीन में गृह युद्ध आप देखेंगे 1928 में हुआ था। 1925 को हुआन के विशाल किसान आंदोलन का नेतृत्व माओत्से तुंग ने किया था। माओत्से तुंग का जन्म अठारह सौ तिरानवे में हुआ था। चियांग काई सेक ने केंद्रीय सरकार सरकार की सत्ता नानकिंग में संभाली थी। चियांग काई सेक ने अपनी सरकार की स्थापना फार्मोसा में की थी। साम्यवादियों के दल दमन करने के लिए चियांग काई सेक ने ब्लू शर्ट आतंकवादी दल का गठन किया था। माओत्से तुंग के नेतृत्व में 1 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को जनवादी गणराज्य की स्थापना चीन ने की थी, चीन में की गई थी। उन्नीस सौ उनचास में आप देखेंगे चीन आजाद हो गया था। चीन साम्यवादी गणतंत्र का प्रथम अध्यक्ष माओत्से तुंग था। चीन जनवादी गणराज्य का प्रथम प्रधानमंत्री चाओ एन लाई था। चीन के जनवादी गणराज्य की राजधानी हुआ हुनान थी। खुले द्वार की नीति चीन में अपनाई गई थी। चीन के द्वारा खोलने का श्रेय ब्रिटेन को दिया जाता है। चीन के द्वार खोलने का, खुले द्वार की नीति का प्रतिपादक जॉन हेग था और चीन एशिया का मरीज के नाम से भी जानते हैं चीन को। चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना 1921 में हुई थी, ये भी याद रखिएगा। हमारे यहाँ तो देखिए कम्युनिस्टों का खात्मा हो गया बुरी तरह से, आप देखिए मिटते जा रहे हैं। ठीक है, उनने अपने आप में सुधार नहीं किया, सबसे बड़ी बात। तुर्की आ जाता है और तुर्की को यूरोप का मरीज कहते हैं, चीन को एशिया का मरीज कहते हैं, तुर्की को यूरोप का मरीज कहते हैं। पान इस्लाम इस्लाम का नारा अबुल अबुल हमीद द्वितीय ने दिया था। युवा तुर्क के आंदोलन की शुरुआत अब्दुल हमीद द्वितीय के शासनकाल में 1908 में शुरू हुई थी। प्रथम विश्व युद्ध के बाद तुर्कों के साथ भीषण अपमानजनक संधि सेव्र की संधि 10 अगस्त 1920 को की गई थी। मुस्तफ़ा कमाल पाशा से इसे मानने से इनकार कर दिया था मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने। आधुनिक तुर्की का निर्माता मुस्तफ़ा कमाल पाशा को माना जाता है। इसे आता तुर्क, तुर्की का पिता भी के उपनाम से जानते हैं। मुस्तफ़ा कमाल पाशा का औपचारिक जन्म तिथि 19 मई 1881 में सैले निका में हुआ था और इसके पिता का नाम अली रजा था। क्या था? अली रजा था। तो ये भी याद रखिएगा।
तुर्की में एकता और प्रगति समिति का गठन अठारह सौ नवासी में हुआ था। प्रारंभ में कमाल पाशा एकता और प्रगति समिति के, के प्रभाव में आया था। एक सेनापति के रूप में कमाल पाशा ने गल्लीपोली युद्ध में शानदार सफलता हासिल की थी। इसके बाद 1919 में कमाल पाशा ने सैनिक पद से इस्तीफा दे दिया था। 1919 के अखिल तुर्क तुर्क कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने की थी। 1923 में आप देखें कि तुर्की और यूनान के बीच लोजान की संधि हुई थी। कब? 1923 में। 1923 में 23 अक्टूबर 1923 को तुर्की गणतंत्र की घोषणा हुई थी। कमाल पाशा ने तुर्की तुर्की में 3 मार्च 1924 को खिलाफत को समाप्त कर दिया था और 20 अप्रैल 1924 को तुर्की में नए संविधान की घोषणा हुई थी। तुर्की में नए गणतंत्र का राष्ट्र मुस्तफ़ा कमाल पाशा हुआ। रिपब्लिकन पीपल्स पार्टी का संस्थापक मुस्तफ़ा कमाल पाशा था। मुस्तफ़ा कमाल पाशा द्वारा किए गए महत्वपूर्ण कार्यों की बात करें तो 1932 में तुर्की भाषा परिषद की स्थापना, 1933 में तुर्की में प्रथम पंचवर्षीय योजना लागू करना, 1924 में तुर्की को धर्मनिरपेक्ष राज्य की घोषणा करना और चौथा था इस्तांबुल में एक मेडिकल कॉलेज की स्थापना। ग्रेगोरियन कैलेंडर का प्रचलन 26 दिसंबर 1925 में लागू किया था। तो ये सभी कमाल पाशा के काम है। ठीक है, इस्तांबुल इस्तांबुल का पुराना नाम कुस्तुनतुनिया था, कुस्तुनतुनिया था। ठीक है, और 25 नवंबर 1925 को तुर्की में टोपी और औरतों को बुर्का पहनने का कानूनी प्रतिबंध लगाया गया था। कमाल पाशा की डेथ की बात करें तो 1938 में हुई थी। इटली में फासिस्टों का उदय, अगर बात करें हम लोग इटली में फासिस्टों के उदय की बात होने लगे तो फासिज्म का उदय सर्वप्रथम इटली में हुआ था और इसका जन्मदाता मोसोलिनी को माना जाता है। मौस, मोसोलिनी का जन्म अठारह सौ तिरासी में रोमा रोमाग्ना में हुआ था। मोसोलिनो के दल का नाम फासिस्टवाद था। इसकी स्थापना मिलान में की गई थी। ड्यूस के नाम से मोसोलिना को पुकारा जाता था। फांसीवादी राष्ट्रवाद का समर्थन करते थे। फांसीवादी दल के स्वयंसेवक काली कमीज पहनते थे। मोसोलिनी ने डियाज की सेना का अधिकारी नियुक्त किया था। मोसोलिनी द्वारा बनाए गए निगमों की संख्या 22 थी। कितनी? 22 थी। राष्ट्र निगम राष्ट्रीय निगम परिषद का अध्यक्ष मोसोलिनी था, जिसने आप देखेंगे जिसकी सदस्यों की संख्या 500 थी। फिर आप देखेंगे grand council of fascist party की सदस्यों की संख्या 25 थी। मोसोलिनी ने अक्टूबर 1922 में रोम पर और 1935 में अब अबिसीनिया पर आक्रमण किया था। जापान जर्मनी के साथ मोसो मोसोलिनी ने रोम, बर्लिन, टोक्यो में टोक्यो धुरी का निर्माण 1936 में किया था। मोसोलिनो ने दस मोसोलिनी ने 10 जून उन्नीस सौ उनतालीस को द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान मित्र राष्ट्रों के विरुद्ध युद्ध की घोषणा की थी और इटली में फांसीवाद का अंत हो जाता है 28 अप्रैल 1945 को। फिर आप देखेंगे जर्मनी में नाजीवाद का उदय होता है।
अगर जर्मनी में नारी नाजीवाद के उदय की हम लोग बात करें तो आप देखें कि जर्मनी में नाजीवाद का उदय, जर्मनी में नाजी दल का उत्थान हिटलर ने के नेतृत्व में हुआ था। और हिटलर के जन्म की बात करें तो आप देखेंगे 20 अप्रैल अठारह सौ नवासी को ऑस्ट्रिया के बोना ब्रौना बोर्ना नामक शहर में हुआ था। हिटलर बचपन में चित्रकार बनना चाहता था। प्रथम विश्व युद्ध यानी कि 1914 से 1918 में हिटलर जर्मनी की तरफ से लड़ा था और युद्ध में अभूतपूर्व वीरता के लिए उसे आयरन क्रॉस प्राप्त था और यहीं से उसकी नींव आप देखिए एक तरह से बढ़नी शुरू होती है। युद्ध के बाद हिटलर जर्मन वर्कर्स पार्टी का सदस्य बनता है। 1920 में इस पार्टी का नाम बदलकर National Socialist German Workers Party रख दिया गया था। धीरे धीरे हिटलर इसका फ्यूहर फ्यूहरर नेता बन गया। 1923 में हिटलर ने लुडेनडॉर्फ के साथ मिलकर वाइमर गणतंत्र के खिलाफ विद्रोह कर दिया और विद्रोह असफल हुआ। हिटलर को बंदी बना लिया गया था। जेल में ही हिटलर ने अपनी प्रसिद्ध आत्मकथा मेन कैंप की रचना की थी। 1924 के अंत में उसे जेल से रिहा कर दिया जाता है। जेल से रिहा होने के बाद उसने अपने दल को फिर से संगठित किया और स्वास्तिक को प्रतीक के रूप में बनाया। 1932 के चुनाव में हिटलर की नाजी पार्टी को 230 सीटें प्राप्त हुई, परंतु उसे सरकार बनाने का मौका नहीं मिला। बाद में राष्ट्रपति हिंडनबर्ग ने 30 जनवरी 1933 को हिटलर को चांसलर मनोनीत किया। अगस्त 1934 में हिंडनबर्ग की मृत्यु पर चांसलर और राष्ट्रपति के पद को मिलाकर एक कर दिया गया और हिटलर जर्मनी का सर्व सर्वा बन गया एक तरह से। गुप्तचर पुलिस गेस्टापो का संगठन भी आप देखेंगे हिटलर ने किया था। एक राष्ट्र एक नेता का नारा भी हिटलर ने दिया था। नाजी दल के प्रचार का कार्य गो गोएबल्स संभालता था। जर्मन सुरक्षा परिषद की स्थापना 4 अप्रैल 1933 में की गई थी। और आप देखेंगे हिटलर ने 16 मार्च 1935 को जर्मनी में पुनः सशक्तिकरण की घोषणा की। उसने वर्सा संधि का निशस्त्रीकरण संबंधी सभी धाराओं को तोड़ने की घोषणा की। उसने पूरे जर्मन में जर्मनी में अनिवार्य सैनिक सेवा लागू कर दी थी। साम्यवादी खतरा से बचने के लिए जर्मनी, इटली और जापान के बीच कमिंटर्न विरोधी समझौता 1936 में संपन्न हुआ था, जो कालांतर में धुरी राष्ट्रों के नाम से प्रसिद्ध हुआ। हिटलर 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को पोलैंड पर आक्रमण किया हिटलर ने। हिटलर की विस्तारवादी नीति का पहला शिकार ऑस्ट्रिया हुआ था। एडोल्फ हिटलर की सामी विरोधी नीति का अर्थ था कि यहूदी विरोधी नीति। हिटलर ने 30 अप्रैल 1945 को आत्महत्या कर ली। यहाँ उसका काम तमाम हो जाता है 30 अप्रैल 1945 को। फिर आप देखेंगे जर्मनी का साम्राज्यवाद।
जापान के साम्राज्यवाद का सबसे पहला शिकार चीन हुआ था और अठारह में एक अमेरिकी नाविक पेरी ने बल प्रयोग कर जापान का द्वार अमेरिकी व्यापार के लिए खोला था। जापान में आधुनिक आधुनिकीकरण की प्रक्रिया की शुरुआत मुत्सुहितो ने की थी और अठारह सौ बहत्तर में जापान में सैनिक सेवा अनिवार्य कर दी गई थी। 1905 में जापान ने रूस को हराया था। छोटे से जापान ने रूस को हरा दिया था। जापान रूस युद्ध की समाप्ति 5 सितंबर 1905 को पोर्ट्समाउथ की संधि के द्वारा हुआ था। आप देखिए कि विकसित देशों में आता है जापान। जापान ने 1931 में अपनी साम्राज्यवादी आकांक्षाओं की पूर्ति के लिए मंचूरिया पर आक्रमण किया था। 20 मार्च 1933 को जापान ने राष्ट्र संघ की सदस्यता त्याग दी थी। पीत आतंक से जापान को संबोधित किया जाता है, पीत आतंक। द्वितीय विश्व युद्ध में जापान धुरी राष्ट्रों का साथ दे रहा था। अमेरिका ने जापान पर पहला परमाणु बम 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर गिराया था। एक क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है। और हिरोशिमा नागासाकी पर अणु बम गिराए जाने के कारण जापान ने द्वितीय विश्व युद्ध में आत्मसमर्पण कर दिया था, अपनी हार मान ली थी एक तरह से। द्वितीय विश्व युद्ध की बात करें तो एक सितंबर उन, एक सितंबर, एक सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को जर्मनी ने पोलैंड पर आक्रमण किया और इसमें दो दिन बाद फ्रांस और ब्रिटेन ने जर्मनी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। इसी के साथ द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हो गई थी और ये छह सालों तक लड़ा गया था। इसका अंत 2 सितंबर 1945 को हुआ था। इसमें इकसठ देशों ने भाग लिया था। द्वितीय विश्व युद्ध का तत्कालीन कारक जर्मनी का पोलैंड पर आक्रमण ही था। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जर्मन जनरल रोमवेल का नाम डिजर्ट फॉक्स रखा गया था। म्यूनिक पैक्ट सितंबर 1938 में संपन्न हुआ। जर्मनी ने वर्साई की संधि का उल्लंघन 1935 में कर दिया था। स्पेन में गृह युद्ध 1936 में शुरू हुआ था। संयुक्त रूप से इटली और जर्मनी का पहला शिकार स्पेन था। जर्मनी द्वारा सोवियत संघ पर आक्रमण करने की योजना को ऑपरेशन बारबोसा कहा जाता है। पहले देखिए रूस को, रूस और बाकी कुछ और देश थे इसमें सोवियत संघ कहते थे। उन्नीस सौ इक्यानवे में इसका विघटन हो गया था। 23 अगस्त उन्नीस सौ उनतालीस को जर्मनी रूस आक्रमण समझौते पर हस्ताक्षर हुए। जर्मनी रूस पर समझौता उल्लंघन आरोप लगाकर उस पर 22 जून 1941 को आक्रमण किया। फरवरी 1943 में आप देखेंगे रूसी सेना जर्मनी को हराने में सफल हो गई थी। जर्मन की ओर से द्वितीय विश्व युद्ध में 10 जून 1940 को इटली ने प्रवेश किया था। अमेरिका का द्वितीय विश्व युद्ध में प्रवेश 8 दिसंबर 1941 को हुआ था। इसका कारण जापान द्वारा 7 दिसंबर 1941 का हवाई द्वीप स्थित पर्ल हार्बर के अमेरिकी नौसैनिक अड्डे पर जबरदस्त हमला था। द्वितीय विश्व युद्ध के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल और अमेरिका राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट था। रूजवेल्ट राष्ट्रपति पद के लिए चार बार चुने गए थे और 1933 से 1945 तक इस पद पर रहे। वे अमेरिका के पहले राष्ट्रपति थे जिन्होंने दो बार से ज़्यादा इस पद की शोभा बढ़ाई और इसका संबंध डेमोक्रेट पार्टी से था इनका।
इंग्लैंड की शानदार अलगाववादी नीति का विचारक सेल सैलिसेवरी था। वर्साय वर्साय की संधि को ओरोपित संधि के नाम से भी जानते हैं। आरोपित संधि, माफ करिए, आरोपित संधि। द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी की पराजय का श्रेय रूस को दिया जाता है। मित्र राष्ट्रों के सामूहिक प्रयास से 6 जून 1944 को जर्मन सेना परास्त हो गई थी और 7 मई 1945 को इसने आत्मसमर्पण कर दिया था। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान अमेरिका ने 6 अगस्त 1945 को जापान पर अणु बम गिराया था और इस युद्ध में मित्र राष्ट्रों द्वारा पराजित होने वाला अंतिम देश जापान ही था। अमेरिका ने 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर लिटिल बॉय यूरेनियम 235 और 9 अगस्त 1945 को नागासाकी पर फैटमैन प्लूटोनियम दो सौ उनतालीस नामक एटम बम गिराए गए थे। इस पॉइंट को जरूर याद रख लीजिए, एक एक पॉइंट को, इनसे क्वेश्चन जरूर पूछते हैं। यूरोप में यूरोप ने में द्वितीय विश्व युद्ध का अंत 8 मई 1945 को हुआ, जब जर्मनी ने बिना शर्त आत्मसमर्पण कर दिया था। 15 अगस्त 1945 को एशिया में दूसरा विश्व युद्ध समाप्त हो गया और जब जापान साम्राज्य ने आत्मसमर्पण करना स्वीकार किया। और इस घोषणा पर 2 सितंबर उन्नीस सौ इकतालीस को, उन्नीस सौ पैंतालीस को यदों की खाड़ी स्थित अमेरिकी युद्धपोत मिसरों पर मित्र राष्ट्रों के सर्वोच्च सेनापति मेक आर्थर के समक्ष जापान ने हस्ताक्षर किए थे। जापान प्रधानमंत्री एडमिरल सुजुकी ने त्यागपत्र दे दिया था। और अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्रों में क्षेत्रों में द्वितीय विश्व युद्ध का सबसे बड़ा योगदान संयुक्त राष्ट्र संघ था। ठीक है, इसके बाद ही आप देखें इसी समय संयुक्त राष्ट्र संघ आता है। तो ये आपका होता है भारत, आप देखिए विश्व का इतिहास, World History. और मुझे लगता है कि इतना आप लोगों के लिए वर्ल्ड वनडे एग्जाम के लिए काफ़ी है। अगर कोई क्वेश्चन World History से आएगा, विश्व के इतिहास से, तो आप लोग आसानी से उसका जवाब दे पाएंगे। चलिए आप लोग पढ़ते रहिए, आगे हम लोग बात करेंगे भूगोल के बारे में और इस पर विस्तार से हम लोग बात करेंगे। ठीक है।